Hello everyone, myself Rakesh Kapoor and you are watching live sessions of judicial competition times. इससे पहले आज के सेशन को स्टार्ट करें, आज के लेक्चर को स्टार्ट करें, वो सभी लोग जो judiciary के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं मेरी website judicialcompetitiontimes dot in पर विजिट करके ऑनलाइन क्लासरूम्स को ज्वाइन कर सकते हैं, online mock test, model papers और प्रीवियस पेपर्स को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए आज के लेक्चर के साथ स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं specific relief act के बारे में। अब ये specific relief act होता क्या है, इससे पहले मैं डिटेल सेक्शंस के बारे में स्टडी करूं, एक छोटा सा ओवरव्यू आपको दे देता हूं जिससे आपको फ्यूचर के लिए पता चल जाएगा कि बेसिकली स्पेसिफिक रिलीफ में हम करते क्या हैं या क्या रिलीफ हम चाहते हैं। ऐसा सोचो कि दो लोगों ने आपस में मिलकर कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, ए और बी, उन्होंने आपस में मिलकर कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। बी ने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया, उसने कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म नहीं किया। अब बी कहता है कि एक काम करो, मैं कॉन्ट्रैक्ट तो परफॉर्म करूंगा नहीं, मैं आपको डैमेजेस दे देता हूं, आपको कोई जो लॉसेज हुए हैं उसके लिए डैमेजेस दे देता हूं, कंपनसेशन दे देता हूं। ए कहता है कि नहीं, इन डैमेजेस से मेरा कुछ नहीं होगा, मुझे एडिक्वेट रिलीफ नहीं मिलेगा, मैं चाहता हूं आप मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट आपके साथ किया गया था अब वही परफॉर्म करो, मैं और कुछ नहीं चाहता आपसे। लेकिन बी कहता है कि नहीं, कॉन्ट्रैक्ट तो भैया परफॉर्म होगा नहीं और मैं परफॉर्म करूंगा नहीं। अब ए के पास क्या रेमेडी है? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में तो आप खाली डैमेजेस क्लेम कर सकते हो या कंपनसेशन क्लेम कर सकते हो। डैमेजेस लिक्विडेटेड हो सकते हैं, अनलिक्विडेटेड भी हो सकते हैं, यानी कि प्रीडिटरमिन्ड भी हो सकते हैं डैमेजेस, और ऐसे भी डैमेजेस हो सकते हैं जो कि कोर्ट डिटरमिन करती है जिस समय पर वो ट्रायल चलता है। तो अब ऐसी सिचुएशन में ऐसे पर्सन के पास क्या रेमेडी अवेलेबल है? तो यही हमें ज़रूरत पड़ती है specific relief act की। तो specific relief act उन मामलों में जहां पर किसी पर्सन को मनी के टर्म्स में अगर कोई भी रिलीफ दिया जाए तो उसे रिलीफ मिलता नहीं है। अगर हम कंपनसेट करें उसे मनी के कॉन्टेक्स्ट में तो उसे एडिक्वेट रिलीफ नहीं मिलता। तो यही हमको specific relief act की रिक्वायरमेंट पड़ती है। वैसे तो और भी काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं, जैसे कि इंजंक्शंस हैं, डिक्लेरेटरी डिक्री वगैरह है, वो सब लेटर ऑन जब मैं इस specific relief act को डिटेल में पढ़ाऊंगा तब डिस्कस कर लेंगे। लेकिन बेसिक जो हमारा रिक्वायरमेंट है वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चैप्टर नंबर वन को देख लेते हैं कि चैप्टर नंबर वन में क्या मेंशन किया है, फिर हर चैप्टर को डिटेल में section वाइज हम लोग स्टडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। तो चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ और हम स्टडी कर रहे हैं specific relief act 1963 को। इस एक्ट को हम एक्ट नंबर 47 ऑफ 1963 के नाम से भी जानते हैं। अब ये एक्ट नंबर 47 ऑफ 1963 का मतलब क्या है?
एक्चुअल में होता यह है कि जब पार्लियामेंट सेशन में होता है और हम कोई भी बिल इंट्रोड्यूस करते हैं तो उसका एक सीक्वल नंबर होता है, एक सीक्वेंस नंबर होता है, एक सीरियल नंबर होता है। उस सीरियल नंबर पर जब वो पास होता है, वो एक्ट में कन्वर्ट होता है, तो जिस सीरियल नंबर पर वो पास होता है वही नंबर उसको अलॉट हो जाता है। जैसे यहाँ पर फोर्टी सेवेंथ सीरियल नंबर पर ये एक्ट पास हुआ होगा, इससे पहले फोर्टी सिक्स एक्ट ऑलरेडी पास हो चुके होंगे, इसीलिए इसका जो नाम रख दिया गया है that is act number forty seven of 1963। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिसको इसके बारे में जानकारी नहीं है, तो मैंने सोचा आपको यहाँ पर ये क्लियर कर देता हूँ। तो चलो ठीक है, सभी सेक्शंस को वर्ड टू वर्ड स्टडी करते हैं और समझते हैं कि हमारे इस बेर एक्ट में क्या है, और सभी सेक्शंस को हम सीक्वेंस में स्टडी कर लेंगे। आज के सेक्शन में हम सिर्फ चैप्टर नंबर वन को देख रहे हैं, तो वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए उसको सिर्फ चैप्टर नंबर वन को आज इंक्लूड किया है। इसी तरह से अलग-अलग चैप्टर्स को हम डिस्कस करते रहेंगे और बाकी सारे वीडियोस भी आप देख सकोगे। तो पार्ट नंबर वन में हमारे पास बात की गई है प्रिलिमिनरी के बारे में, यानी ये जो हमारा पार्ट है ये प्रिलिमिनरी है, इंट्रोडक्टरी पार्ट है, और इसमें कुछ बेसिक बेसिक बातें यहाँ पर डिस्कस की गई हैं, तो उन सभी को हम डिटेल में स्टडी कर लेते हैं। सबसे पहले आप section नंबर वन को देखिए। Section number one short title, extent और कमेंसमेंट के बारे में बात करता है। जब कभी भी मैं कोई बेर एक्ट पढ़ाता हूँ तो ये बात ज़रूर मैं स्टूडेंट्स को बता देता हूँ कि जो section नंबर वन होता है वो हमेशा शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट और कमेंसमेंट के बारे में बात करता है। तीन चीज़ों के बारे में बात करता है कि इसका टाइटल क्या है, इसका विस्तार कहाँ कहाँ पर है, कहाँ कहाँ ये लागू होता है, और ये लागू हुआ कौन सी तारीख को, कब कमेंस हुआ। तो सबसे पहली बात तो इसका जो टाइटल है that is the specific relief act 1963। दूसरा, ये पूरी इंडिया में अप्लाई होता है including the state of Jammu and Kashmir. आप कहेंगे सर यहाँ पर तो नहीं लिखा, यहाँ पर तो एक्सेप्ट लिखा है। आप सभी लोग जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में जो आर्टिकल 370 था उसमें चेंजेस हो चुके हैं, उसके बाद हमारे सारे लॉज अब स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर पर भी अप्लाई होते हैं। तो इसलिए अब ये चीज़ तो पुरानी हो गई, जहाँ पर भी ऐसा लिखा है एक्सेप्ट स्टेट ऑफ जम्मू कश्मीर तो उसको भूल जाइए, it is including state of Jammu and Kashmir. दूसरा, जब ये एक्ट पास हुआ तो उन्होंने कोई डेट पर्टिकुलर नहीं बताई कि इस पर्टिकुलर डेट को हम इसको पास कर रहे हैं। रादर उन्होंने कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट फ्यूचर में जो भी डेट में इसको लागू करना चाहते हैं तो वो डेट नोटिफाई कर सकते हैं अपने किसी ऑफिशियल गजट में। तो जो भी डेट वो नोटिफाई करेंगे उस डेट से ये specific relief act 1963 लागू हो जाएगा। तो यही बात इन्होंने यहाँ लिखी है that it shall come into force on such date as the central government may by notification in the official gazette appoint. ठीक हो गया। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम सब section, नेक्स्ट है हमारे पास section number two. Section number two basically definition के बारे में बात कर रहा है।
देखिए, काफ़ी सारे वर्ड्स ऐसे हैं जो ऑलरेडी हम लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में स्टडी कर लिए हैं। तो जो हमने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में स्टडी कर लिए उनका रेफरेंस तो हम वहाँ से ले सकते हैं। कुछ ऐसे शब्द भी हो सकते हैं जो हमने specific relief act में ही यूज़ किए हैं, वहाँ पर यूज़ नहीं किए, तो उसका मतलब हम यहाँ से डराइव कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो डेफिनेशंस हैं वो पर्टिकुलरली specific relief act के कॉन्टेक्स्ट में ही रीड की जाएंगी। तो चलो जरा देख लेते हैं यहाँ पर कौन-कौन सी डेफिनेशंस दी हैं। क्लॉज नंबर ए में बात की है उन्होंने ऑब्लिगेशन के बारे में। ऑब्लिगेशन, अब ये ऑब्लिगेशन का क्या मतलब है? ऑब्लिगेशन का मतलब है हर वो ड्यूटी जो कानून में एनफोर्सेबल है, जिसको हम लागू कर सकते हैं। तो बेसिकली जहां पर भी शब्द आएगा ऑब्लिगेशन, उसका मतलब होगा कि कानून में उस पर्टिकुलर पार्टी पर कोई ड्यूटी या कोई ऑब्लिगेशन कास्ट अपॉन किया है और वो लॉ में एनफोर्सेबल है। This the first thing. दूसरा वर्ड है हमारे पास सेटलमेंट। सेटलमेंट का मतलब है कोई भी इंस्ट्रूमेंट, कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट, लेकिन ये इंस्ट्रूमेंट या डॉक्यूमेंट विल नहीं होना चाहिए। लिखा है ना अदर देन विल, ये विल नहीं होना चाहिए, ये कॉडिसल नहीं होना चाहिए जो कि इंडियन सक्सेशन एक्ट में बताया गया है। तो ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट जो कि विल नहीं है, कॉडिसल नहीं है, जिससे हम किसी भी पर्सन के कोई जो सक्सेसिव इंटरेस्ट हैं, चाहे वो मूल प्रॉपर्टी के बारे में हो, चाहे वो इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में हो, उनको हम डिस्पोज ऑफ करें या हम एग्री अपॉन करें उन इंटरेस्ट को डिस्पोज ऑफ करने के लिए, तो ऐसे डॉक्यूमेंट्स को हम सेटलमेंट बोलते हैं। अगर ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट लिखकर आपस में कुछ एग्रीमेंट किया जाता है कि जो इंटरेस्ट हैं अदर देन द विल या कॉडिसल, उनको अगर हम डिस्पोज ऑफ करें या एग्री अपॉन करें कि उसको डिस्पोज ऑफ करना है, तो ऐसे एग्रीमेंट को जिस दस्तावेज पर हम लिखते हैं उसको हम एक सेटलमेंट डॉक्यूमेंट बोल सकते हैं और इस प्रक्रिया को हम सेटलमेंट बोल सकते हैं। ठीक हो गई बात। अब जिस प्रॉपर्टीज के बारे में आप बात कर रहे हो वो प्रॉपर्टी मूवेबल भी हो सकती है, इमूवेबल भी हो सकती है। देखिए दोनों लिखी है यहाँ पर, मूवेबल भी हो सकती है, इमूवेबल भी हो सकती है। ठीक है, चलो आगे आते हैं। आगे हमारे पास वर्ड क्लॉज नंबर सी में जो लिखा है वो है ट्रस्ट। अब ये ट्रस्ट का क्या मतलब है? वो कह रहे हैं ट्रस्ट का वही मतलब है जो इंडियन ट्रस्ट एक्ट में section नंबर थ्री में मेंशन किया है। देखिए, हमें एक पर्टिकुलर एक्ट में अगर कोई वर्ड्स इस्तेमाल किए हैं तो वहां से डायरेक्टली ही हम उन वर्ड्स को डराइव कर रहे हैं। यहाँ पर हमें यहाँ पर अलग से डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है। जब कभी भी ट्रस्ट का शब्द आएगा कहीं पर भी एक्ट में तो हम immediately section number three of Indian trust act का रेफरेंस लेंगे, जो वहां पर लिखा है वही मतलब हम यहाँ पर डराइव करेंगे। ठीक है, चलिए आगे देखिए, ट्रस्टी। ट्रस्टी का क्या मतलब है? ट्रस्टी का मतलब है every person holding property in trust. किसी भी ट्रस्ट में अगर कोई पर्सन उस प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहा है तो वो उस ट्रस्ट में उस प्रॉपर्टी का ट्रस्टी कहलाता है। तो यही बात यहाँ पर लिखी है, ठीक है। आगे देखिए, वो कहते हैं बाकी सारे शब्द या एक्सप्रेशंस जो कि हमने यहाँ पर डिफाइन नहीं किए हैं, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ फोर ही डिफाइन किए हैं, बाकी तो कुछ वर्ड्स को इस्तेमाल किया ही नहीं यहाँ पर। तो वो कह रहे हैं कि बाकी वो सारे वर्ड्स जो कि हमने यहाँ पर डिफाइन नहीं किए हैं, लेकिन वो डिफाइंड है हमारे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, तो हम वहाँ पर जो भी मीनिंग उसका लिखा है वही हम मीनिंग हमारे इस पर्टिकुलर एक्ट में भी असाइन करेंगे। तो हम इंडियन कॉन्ट्रैक्ट में जो भी वर्ड्स यूज हुए हैं वहाँ पर जो डेफिनेशन उनकी दी है, सेम डेफिनेशन हम अपने specific relief act में भी इंक्लूड कर लेंगे और वही मतलब निकालेंगे उसका, चाहे वो शब्द हमारे specific relief act में पर्टिकुलरली मेंशन ना भी किए गए। नेक्स्ट आते हैं section नंबर थ्री पर। Section नंबर थ्री बात कर रहा है सेविंग्स के बारे में। वो कहते हैं except as otherwise provided herein nothing in this act shall be deemed to deprive any person of any right to relief other than the specific performance which he may have under any contract. देखिए specific relief act में हम क्या कर रहे हैं, हम स्पेसिफिक परफॉर्मेंस पर जा रहे हैं, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए रिलीफ मांग रहे हैं, उसी के लिए मुकदमा लेकर जा रहे हैं। लेकिन अगर पर्सन को स्पेसिफिक रिलीफ ना मिले तो, तो क्या वो कोई और रिलीफ या कोई और रेमेडी नहीं ले सकता? ये section ये कह रहा है कि अगर किसी पर्सन के पास स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के अलावा कोई और राइट एग्जिस्ट कर रहा है या कोई और रिलीफ एग्जिस्ट कर रही है तो वो रिलीफ ले सकता है। हमारा ये एक्ट उसको कहीं पर भी बार क्रिएट नहीं कर रहा कि वो उसको क्लेम नहीं कर सकता। क्लेम कर सकता है, वो राइट ले सकता है, दूसरा मुकदमा ला सकता है, नो प्रॉब्लम। और दूसरा वो कह रहे हैं to affect the operation of the Indian Registration Act on the documents, यानी कि हमारा इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत अगर कोई भी डॉक्यूमेंट बना है या बनाया गया है, उनको हमारा ये पर्टिकुलर एक्ट प्रभावित नहीं करता, उसके ऑपरेशन को किसी तरह से भी प्रभावित नहीं करता, उसको इफेक्ट नहीं करता। So this is what is mentioned in section number three. चलिए आगे प्रोसीड करते हैं और आगे आते हैं section नंबर फोर पर। अब section नंबर फोर ये बोल रहा है कि ये जो भी स्पेसिफिक रिलीफ दिया जाता है, ये स्पेसिफिक रिलीफ किसी भी इंडिविजुअल सिविल राइट्स को एनफोर्स करने के लिए दिया जाता है, ना कि किसी भी पीनल लॉ को एनफोर्स करने के लिए स्पेसिफिक रिलीफ को प्रोवाइड किया जाता है। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, specific relief act हमेशा सिविल राइट्स को एनफोर्स करने के लिए यूज किया जाता है, ना कि पीनल लॉज को एनफोर्स करने के लिए।
This is what is mentioned in section number 4। अगर मैं कंटेंट को देखूं तो सेम बात यहां पर लिखी है, specific relief can be granted only for the purpose of enforcing the civil right, individual civil right. सिर्फ हम किसी पर्सन के इंडिविजुअल सिविल राइट को एनफोर्स करने के लिए स्पेसिफिक रिलीफ का इस्तेमाल करते हैं, and not merely for the purpose of enforcing the penal law. Penal law को, मात्र पीनल लॉ को एनफोर्स करने के लिए हम इसका इस्तेमाल नहीं करते। ये बात इन्होंने section नंबर 4 में मेंशन की है। तो इसके साथ आपका ये जो पार्ट नंबर 1 है, जो कि प्रिलिमिनरी के बारे में बात कर रहा था, जिसमें हमारे पास 4 सेक्शंस थे, वो हमने सब यहाँ पर देख लिए। और जो हमारा नेक्स्ट सेशन है उसमें हम बाकी जो पार्ट नंबर 2 है, जिसमें चैप्टर नंबर 1 और बाकी सब सेक्शंस डिस्कस किए हैं, उनको डिटेल में स्टडी करेंगे। तब तक के लिए आप मुझे परमिट कीजिए। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।